गुड इवनिंग दोस्तों, मेरा नाम है Dr.k.s.chougule और हमारे चैनल Doctor consult में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं guillain barre syndrome के जो टाइप्स होते हैं, जो प्रकार होते हैं उनके बारे में, या फिर शॉर्ट में हम कह सकते हैं कि टाइप्स ऑफ GBS. तो GBS के जो टाइप्स होते हैं उनके बारे में आज हम इस वीडियो में आगे बात करने वाले हैं। तो जो सबसे पहले GBS या फिर guillain barre syndrome का टाइप होता है वो होता है AIDP। AIDP का मतलब होता है एक्यूट इंफ्लेमेटरी डीमाइलिनेटिंग पॉलीरेडिकुलोनेफ्रोपैथी। हम जितने भी GBS के पेशेंट के बारे में यहाँ पे बात करेंगे तो उनमें से जो 70% से भी ज़्यादा पेशेंट होते हैं उनमें इसी तरह का मतलब कि AIDP प्रकार का GBS का प्रॉब्लम ही देखा जाता है। वो मोस्टली पैरों के अंदर शुरू हो जाता है, मतलब इसके सबसे पहले जो लक्षण दिखाई देते हैं वो पैरों के अंदर दिखाई देते हैं, जैसे उस पेशेंट को खाना निगलने में तकलीफ होना, सांस लेने में तकलीफ होना, इस तरह के लक्षण भी आगे जा करके हो सकते हैं। इसके बाद जो दूसरा प्रकार होता है GBS का वो होता है मिलर फिशर सिंड्रोम, जिसको कि शॉर्ट में हम MFS ऐसे भी बोलते हैं। तो ये जो MFS वाला G B, GBS होता है ये काफ़ी ज़्यादा रेयर होता है, ये काफ़ी समय बहुत से पेशेंट में देखने को भी नहीं मिलता है, ये कुछ रेयर केसेस में ही देखा जा सकता है। तो मिलर फिशर सिंड्रोम वाला जो GBS होता है उसके अंदर उस पेशेंट में उस व्यक्ति की जो आंखों के मसल्स होते हैं उनके ऊपर बुरा असर होता, बुरा असर होता है। उसके वजह से वो पेशेंट अपने आंखों के ठीक से मूवमेंट नहीं कर पाता, अपने आईलिड्स ठीक से बंद नहीं कर पाता, आंखों से काफ़ी ज़्यादा लैक्रिमेशन या फिर काफ़ी ज़्यादा पानी आते रहता है। कुछ पेशेंट्स में आंखें लाल भी हो जाती है। इसके साथ साथ वो पेशेंट ठीक से चल नहीं पाता, वो पेशेंट ठीक से अपने बॉडी को बैलेंस नहीं कर पाता। ये कुछ लक्षण है जो कि मिलर फिशर सिंड्रोम के पेशेंट में देखे जाते हैं और ये काफ़ी रेयर और ये काफ़ी रेयर प्रकार है जो कि GBS के पेशेंट में देखा जाता है। इसके बाद जो तीसरा प्रकार होता है GBS का वो होता है AMAN। इसका मतलब होता है एक्यूट मोटर एक्सोनल न्यूरोपैथी। तो इसके अंदर उस पेशेंट में जो नर्व डैमेज है ये काफ़ी ज़्यादा हुआ रहता है। इसके वजह से वो पेशेंट ठीक से अपने बॉडी के जो लिम्स होते हैं उनको ठीक से मूव नहीं कर पाता, चल फिर नहीं सकता है, मोस्टली बेड रिडन हो जाता है। तो ये जो एक्यूट मोटर एक्सोनल न्यूरोपैथी या फिर AMAN वाला जो स्टेज है या फिर प्रकार है जो कि GBS के अंदर आता है, ये थोड़ा कम सीवियर होता है और ये इस बात का, इस बात को इंडिकेट करता है कि ये एक मॉडरेट फेज है और इसके बाद और ज़्यादा सीवियर स्टेज और ज़्यादा तकलीफ देने वाली स्टेज उस पेशेंट के अंदर अभी आने वाली है। चौथा प्रकार होता है GBS के अंदर, उसको हम बोलते हैं AMSAN। इसका मतलब होता है acute motor sensory axonal neuropathy. Symptoms थे AMAN में, तो वही सिम्टम्स इसके अंदर भी होते हैं, लेकिन उन सिम्टम्स की सीवियरिटी और उनकी क्रॉनिसिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है पहले वाले के मुकाबले। तो इसके लिए इसको AMAN का ही एक सीवियर फॉर्म माना जाता है। तो ये मेनली चार प्रकार है जिसके बारे में अभी हमने बात की है। तो इसमें जो सबसे पहला प्रकार था वो था एक्यूट इन्फ्लेमेटरी डीमाइलिनेटिंग पॉलीरेडिकुलोनेफ्रोपैथी, जिसको कि हम शॉर्ट में AIDP ऐसे बोलते हैं। इसके बाद जो दूसरा प्रकार था वो था मिलर फिशर सिंड्रोम, और जो तीसरा प्रकार था वो एक्यूट मोटर एक्सोनल न्यूरोपैथी, और जो चौथा और लास्ट प्रकार है वो है acute motor sensory axonal neuropathy. तो ये मेनली चार प्रकार है या फिर चार टाइप्स या फिर चार टाइप्स है जो कि GBS के पेशेंट में देखे जाते हैं। तो AIDP एक ऐसा GBS का प्रकार है जो मोस्ट ऑफ द पेशेंट में GBS के देखा जाता है। तो this was in short about the types of GBS। अगर आपके GBS के बारे में और भी कुछ डाउट्स है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हो। Thanks for watching this video till the end. Thank you very much.